परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन, ये फैले हुए उनके पर बोलते हैं। अक्सर वो लोग खामोश रहते हैं जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं। Hello friends, welcome to crazy GK trick. Daily current affair session में आज हम डिस्कस करेंगे 5 जनवरी 2022 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के बारे में। पूरी जोश पूरी ऊर्जा के साथ आज के सुबह का आगाज करते हैं और पढ़ते हैं भारत के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। कर हर मैदान फतेह। दोस्तों, ये जो पीडीएफ अगर आपको प्राप्त करना है इस लेक्चर का, तो आप हमारी टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन करके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। देखिए फ्रेंड्स, लास्ट में मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे करना है। चलिए फ्रेंड्स, आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर देखते हैं। हाल ही में पीएम मोदी ने किस राज्य में 22 विकास परियोजनाओं का उद्घाटन किया है? तो देखिए कहां पे इसका उद्घाटन किया है, तो हाल ही में मणिपुर में इसका उद्घाटन किया है। कब किया है? 4 जनवरी 2022 को इसका उद्घाटन किया है। 4800 करोड़ रुपए से अधिक की 22 विकास परियोजनाओं का इन्होंने उद्घाटन और शिलान्यास किया है। दोस्तों, इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट बात है, पीएम मोदी ने त्रिपुरा के अगरतला में महाराजा वीर विक्रम हवाई अड्डे पे एक इंटीग्रेटेड टर्मिनल भवन का भी उद्घाटन किया है। इसके अलावा आइए बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, मणिपुर में पीएम द्वारा कौन-कौन सी चीजों का नया शिलान्यास किया गया है, किसका किसका उद्घाटन किया गया है। तो देखिए, सबसे पहले बात करें तो इम्फाल में गोविंद जी मंदिर का उद्घाटन किया गया है, याद रखिएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, मोइरांग में भारतीय राष्ट्रीय सेना परिसर का उद्घाटन किया गया है। इम्फाल नदी पर फेज वन के पश्चिमी रिवर फ्रंट का विकास का उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे फ्रेंड्स, मणिपुर में 5 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का निर्माण की आधारशिला रखी गई है। नेक्स्ट बात करेंगे थौबल बहुउद्देशीय जल संचरण प्रणाली परियोजना का भी उद्घाटन इनके द्वारा किया गया है। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट, किया मगई में 200 बिस्तर वाले कोविड हॉस्पिटल का उद्घाटन किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, मणिपुर में पीएम के द्वारा किए गए उद्घाटन के बारे में हमने चर्चा कर ली है। अब मैं आपको त्रिपुरा में पीएम के द्वारा किए गए उद्घाटन के बारे में फिर से बताता हूं, बहुत ध्यान से सुनिए, सभी पॉइंट को नोट कीजिए। तो देखिए, त्रिपुरा की यात्रा में पीएम मोदी जी ने महाराजा वीर विक्रम हवाई अड्डे के नए इंटीग्रेटेड टर्मिनल भवन का उद्घाटन किया है। इसके अलावा बात करें फ्रेंड्स, इन्होंने मुख्यमंत्री त्रिपुरा ग्राम समृद्धि योजना और Vidya Jyoti school project mission 100 को शुभारंभ किया है।
दोस्तों यहाँ पे त्रिपुरा और मणिपुर की बात आई है, तो आइए मैं आपको बता देता हूँ त्रिपुरा के सीएम कौन है और मणिपुर के सीएम कौन है। तो देखिए त्रिपुरा के मुख्यमंत्री हैं विप्लव कुमार देव, मणिपुर के मुख्यमंत्री हैं N Biren Singh. Next important question आपके सामने रहा, बहुत ध्यान से सुनिए और सभी पॉइंट को नोट कीजिए। हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश ने 1 जनवरी 2022 से नया भूमि सीमा कानून लागू किया है? इस देश का क्या नाम है? देखिए इस देश का नाम है चीन। दोस्तों इस कानून के बाद भारत के सामने एक बड़ी मुसीबत आ गई है, क्योंकि भारत को अब उत्तरी सीमा पर और परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। देखिए हुआ क्या है, 30 दिसंबर 2021 को चीन ने अपने मैप में, अपने नक्शे पर अरुणाचल प्रदेश के 15 स्थानों का नाम बदल दिया है। देखिए फ्रेंड्स, चीन ने नया सीमा कानून लागू कर दिया है, इससे किन किन देशों पर असर पड़ने वाला है, आइए मैं आपको बताता हूँ। तो छह देशों से बढ़ेगा टकराव। ये छह देश कौन कौन से हैं? पहला भारत है, दूसरा नेपाल है, तीसरा भूटान, चौथा वियतनाम, पांचवा मंगोलिया और छठवां म्यांमार है। आप मैप में भी देख सकते हैं ये मंगोलिया है, यहाँ पर आप देखिए चीन है, ये नेपाल है, भारत आप जानते ही हैं, ये भूटान है और यहाँ पर म्यांमार, ये वियतनाम है। तो देखिए इन छह देशों से चीन का टकराव बढ़ेगा। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताने वाला हूँ वो छह देश के नाम जहाँ पर चीन का कब्जा है। तो देखिए जमीन का लालची है चीन। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो ऑरेंज कलर में दिख रहा है आपको, इस ऑरेंज कलर में मैंने आपको बताया है कहाँ कहाँ पर चीन का कब्जा है। तो देखिए यहाँ पर देखिए तिब्बत है और ये पूर्वी तुर्किस्तान शिनजियांग प्रांत है, यहाँ पर, यहाँ भी चीन का कब्जा है। दक्षिण मंगोलिया में कब्जा है, ताइवान में है और हांगकांग में है और यहाँ पर मकाऊ। तो इन छह जगहों पर जहाँ पर चीन का कब्जा है मैंने ऑरेंज कलर से प्लॉट किया है। आइए फ्रेंड्स मैं आपको बताने वाला हूँ चीन का भारत के साथ कहाँ और कब विवाद है। तो देखिए यहाँ पर देखें आप, ये रेड मार्क में आप देख पा रहे हैं, तो जहाँ जहाँ आपको रेड एरिया दिख रहा है ये भारत और चीन के बीच में सीमा विवाद है। तो देखिए 1962 में अक्साई चीन सीमा विवाद था, दूसरा 2017 में हमने देखा था डोकलाम सीमा विवाद देखने को मिला था। अब अरुणाचल प्रदेश में चीन जो है घुसपैठ कर रहा है। तो इन तीन जगहों पर भारत और चीन के बीच में सीमा का विवाद चल रहा है। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको पहला नॉलेज बूस्टर देने वाला हूं और मैं आपको बताने वाला हूं प्राचीन भारत के ग्रंथ और उनके लेखक के नाम। तो देखिए सबसे पहले मैं बात करूंगा ग्रंथ और फिर मैं आपको लेखक के नाम बताऊंगा। तो सबसे पहला है अष्टाध्यायी। तो अष्टाध्यायी के लेखक कौन है? पाणिनि है। चलिए रामायण वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो रामायण के लेखक कौन है? वाल्मीकि हैं। महाभारत के लेखक हैं वेदव्यास। इन सभी पॉइंट को ध्यान से सुनते जाइए और नोट कीजिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स माध्यमिका सूत्र और दूसरा है अष्टसाहस्त्रिक सूत्र। इसको किसने लिखा है? नागार्जुन ने लिखा है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स बुद्ध चरित और सारिपुत्र प्रकरण, इसको अश्वघोष जी ने लिखा है।
नेक्स्ट है फ्रेंड्स, मुद्रा राक्षस और देवी चंद्रगुप्त विशाखा दत्त के द्वारा लिखी गई है। अर्थशास्त्र, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो देखिए ये चाणक्य के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। लास्ट में बात करेंगे फ्रेंड्स कालिदास के द्वारा, तो कुमार संभवम, अभिज्ञान शकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम, मेघदूतम, रघुवंशम, मालविकाग्निमित्रम और आखिरी है ऋतु संहारम। तो ये सभी जो लेखन है किसके द्वारा किए गए हैं? कालिदास के द्वारा किए गए हैं। थर्ड इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा, बहुत ध्यान से सुनिए फ्रेंड्स और सभी पॉइंट को नोट कीजिए। अच्छा लग रहा हो तो आप सभी फ्रेंड्स को शेयर भी कीजिए। हाल ही में विश्व ब्रेल दिवस मनाया गया, तो विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है, हर साल ही मनाया जाता है। देखिए कब से इसकी मनाने की शुरुआत हुई है, तो 2019 से इसकी मनाने की शुरुआत की गई है। देखिए क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे क्या इंपॉर्टेंस है, तो देखिए फ्रेंड्स, नेत्रहीन लोगों के लिए ब्रेल के इंपॉर्टेंस के बारे में अवेयर करने के लिए वर्ल्ड ब्रेल डे मनाया जाता है। देखिए ब्रेल का आविष्कार किसने किया था, तो ब्रेल का आविष्कार लुइस ब्रेल के द्वारा किया गया था 19वीं शताब्दी में। ब्रेल के आविष्कारक लुइस ब्रेल का जन्म 4 जनवरी 1809 को फ्रांस में हुआ था, तो इन्हीं की याद में हर साल हम विश्व ब्रेल दिवस मनाते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने रहा फ्रेंड्स, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ परमाणु प्रतिष्ठानों की सूची का आदान प्रदान किया है? तो देखिए भारत ने पाकिस्तान के साथ इस सूची का आदान प्रदान किया है। कब किया है? तो फ्रेंड्स 1 जनवरी को किया है। हर साल भारत और पाकिस्तान 1 जनवरी को इस सूची को आदान प्रदान करते हैं, एक दूसरे को अपने परमाणु प्रतिष्ठानों और केंद्र के बारे में सूचना देते हैं। सबसे पहली बार 1992 में दोनों देशों ने पहली बार परमाणु प्रतिष्ठानों और सुविधाओं की सूची का आदान प्रदान किया था। आइए मैं आपको कुछ और भी इंपॉर्टेंट एडिशनल जानकारी दे देता हूं। तो देखिए इसके अलावा फ्रेंड्स जो दोनों देश है ना, ये कैदियों की सूची का भी आदान प्रदान करते हैं। प्रेजेंटली बात करें फ्रेंड्स, भारत के पास दो सौ बयासी पाकिस्तानी नागरिक कैदी हैं, वहीं पे बात करें 73 मछुआरे हैं। देखिए पाकिस्तान की हिरासत में कितने लोग हैं, तो पाकिस्तान की हिरासत में 52 भारतीय नागरिक हैं और 577 मछुआरे हैं। देखिए फ्रेंड्स जो दोनों कंट्रीज है ना, साल में दो बार एक दूसरे की हिरासत में बंद कैदियों की सूची का आदान प्रदान करते हैं। देखिए फ्रेंड्स अब मैं आपको दूसरा नॉलेज बूस्टर देने वाला हूं और आज के नॉलेज बूस्टर में हम जानेंगे यूपी स्पेशल जीके, उत्तर प्रदेश राज्य के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को कवर करेंगे। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन तो ये बनता है कि उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा कितने राज्यों को स्पर्श करती है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा 9 राज्यों को स्पर्श करती है। तो आइए जान लेते हैं ये 9 राज्य कौन-कौन से हैं। तो देखिए सबसे पहला यहाँ पर देखें आप उत्तराखंड, दूसरा है हिमाचल प्रदेश, तीसरा है हरियाणा, चौथा है दिल्ली, पांचवा राजस्थान है, छठवां एमपी है, सातवां छत्तीसगढ़ है, आठवां झारखंड है और नौवां बिहार है। तो नौ राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है यूपी। देखिए इसका गठन कब हुआ था? 24 जनवरी 1950 को इसका गठन हुआ था। इसकी कैपिटल लखनऊ है। वर्तमान में हाई कोर्ट कहाँ पे है? इलाहाबाद में है। विधानसभा सदस्य की बात कर लेते हैं तो 403 सीटें हैं। प्रेसिडेंट सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ हैं। वर्तमान राज्यपाल आपसे पूछा जा सकता है, लिख लीजिए, ये हैं आनंदीबेन पटेल। नदियों की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर गंगा, यमुना, गोमती, चंबल, सोन और घाघरा, ये नदियाँ बहती हैं यूपी में। राजकीय पशु बारहसिंघा है, एमपी का भी राजकीय पशु बारहसिंघा है। राजकीय वृक्ष है अशोक। चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताने वाला हूँ उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय शोध संस्थान। तो देखिए यहाँ पर है सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट, कहाँ पर ये? लखनऊ में। नेक्स्ट है नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट, कहाँ पर है ये? लखनऊ में है। देखिए फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश में बहुत सारी जगह हैं जो अपने इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट के लिए जाने जाते हैं, वो प्रसिद्ध हैं किसी नाम से। आइए मैं आपको बताता हूँ। देखिए, उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर को कहा जाता है, नवाबों का शहर लखनऊ को कहा जाता है, खुशबुओं का शहर किसे कहा जाता है? कन्नौज को। सुरमा नगरी है बरेली। लास्ट में बात करेंगे विश्वनाथ मंदिर कहाँ पे है, तो ये वाराणसी में है। इन सभी पॉइंट्स को नोट कीजिएगा। मैं आपको हर लेक्चर में कुछ यूपी स्पेशल या फिर एमपी स्पेशल या भारत के सभी राज्यों के स्पेशल जीके दूंगा। अगला महत्वपूर्ण करंट अफेयर आपके सामने रहा। हाल ही में रक्षा मंत्री ने किस विश्वविद्यालय में Kalpana Chawla centre for research in space science and technology का उद्घाटन किया है? तो देखिए, इसका उद्घाटन चंडीगढ़ विश्वविद्यालय में किया गया है। देखिए, इसकी स्थापना क्यों की गई है, इसका क्या ऑब्जेक्टिव है? तो इसके पीछे ऑब्जेक्ट है स्पेस साइंस और सैटेलाइट डेवलपमेंट में छात्रों को, स्टूडेंट को प्रशिक्षित करना, उनको ट्रेनिंग देना और अंतरिक्ष अनुसंधान में जो भी हमारे फ्यूचर की चुनौतियां हैं, जो भी हमारे फ्यूचर के ऑब्स्टेकल्स हैं, उसका सामना करना। देखिए फ्रेंड्स, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने रहा, बहुत ध्यान से सुनिए और सभी पॉइंट को नोट कीजिए। हाल ही में स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन के नए महानिदेशक कौन बने हैं, इनका क्या नाम है? देखिए, इनका नाम है जी अशोक कुमार। देखिए फ्रेंड्स, जल शक्ति मंत्रालय के अतिरिक्त सचिव हैं जी अशोक कुमार। इनको जल शक्ति मंत्रालय के राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, यह एक लोकप्रिय उपनाम से जाने जाते हैं और यह नाम है भारत का रेनमैन। दोस्तों, बात करें जी अशोक कुमार की तो इनको बहुत सारे पुरस्कार मिले हैं। देखिए, पहला पुरस्कार है लोक सेवा के लिए इनको स्कॉच पुरस्कार 2021 दिया गया।
आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा इन्हें जल मित्र पुरस्कार दिया गया है। देखिए फ्रेंड्स, तेलंगाना सरकार ने असाधारण लोक प्रशासन कार्य के लिए इनको पहला तेलंगाना उत्कृष्टता पुरस्कार भी दिया है। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको तीसरा नॉलेज बूस्टर देने वाला हूं और मैं आपको बताऊंगा फरवरी के इंपॉर्टेंट डेज के बारे में। आइए जानते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो देखिए, पहला प्रश्न है, भारतीय तटरक्षक बल स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो एक फरवरी को हर साल ही मनाया जाता है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, वर्ल्ड कैंसर डे कब मनाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हर साल चार फरवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, विश्व दलहन दिवस दस फरवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, वर्ल्ड रेडियो डे कब मनाया जाता है? तेरह फरवरी को मनाया जाता है। विश्व सामाजिक न्याय दिवस बीस फरवरी को मनाया जाता है। इन सभी पॉइंट को नोट कर लीजिए क्योंकि एग्जाम में पूछे जाने की पूरी संभावना है। इस 20 मिनट के लेक्चर में मैं आपको बहुत सारी जानकारी देता हूं ताकि आपका समय बचे। आपका समय बहुत कीमती है, कम समय में ज़्यादा कंटेंट देने का हमारा प्रयास है। केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस 24 फरवरी को मनाया जाता है। आखिरी में बात करेंगे नेशनल साइंस डे, विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने रहा, बहुत ध्यान से सुनिए और सभी पॉइंट को नोट कीजिए। भारत की पहली स्मार्ट हाई कोर्ट पूरी तरह पेपरलेस अदालत कौन बन गई है? तो देखिए, इस हाई कोर्ट का नाम है केरल हाई कोर्ट। देखिए फ्रेंड्स, इसे अलग-अलग चरण में इसको विकसित किया जाएगा। इसके पहले चरण में क्या होगा, चीफ जस्टिस समेत छह कोर्ट रूम को स्मार्ट कोर्ट में बदला जाएगा। ठीक है, देखिए इसके अलावा बात करें इन अदालतों में होगा क्या, वकीलों की केस फाइलें उनके सामने लगे कंप्यूटर स्क्रीन पर उपलब्ध कराई जाएगी और जो केस से ज़रूरी दस्तावेज हैं वो सब ऑनलाइन उपलब्ध कराए जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे बात आई है केरल हाई कोर्ट की, तो आपसे पूछा जा सकता है कि केरल हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का क्या नाम है, तो इनका नाम है एस मणि कुमार। दोस्तों अब बारी है आपको चौथे नॉलेज बूस्टर देने की और आज हम डिस्कस करेंगे नवंबर महीने के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन। तो पहला प्रश्न है, भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की पहली महिला अध्यक्ष बन गई, इनका क्या नाम है? देखिए इनका नाम है हर्षवंती बिष्ट। नेक्स्ट है, किस राज्य ने स्ट्रीट प्रोजेक्ट योजना शुरू की है? तो केरल राज्य ने इसकी शुरुआत की है। ट्विटर के नए सीईओ किसे नियुक्त किया गया, इनका क्या नाम है? देखिए इनका नाम है पराग अग्रवाल। अगला प्रश्न है, चेक देश के नए प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है, इनका क्या नाम है? देखिए इनका नाम है पेट्र फियाला। नेक्स्ट फ्रेंड्स, भारतीय नौसेना के नए प्रमुख के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो इनका नाम है आर हरि कुमार। आखिरी प्रश्न है, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज तिरपन मैच में सौ विकेट लेने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी कौन बन गए? इनका नाम है राशिद खान, ये अफगानिस्तान के प्लेयर हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने रहा, बहुत ध्यान से सुनिए और सभी पॉइंट को नोट कीजिए।
तीन ट्रिलियन डॉलर मार्केट वैल्यू वाली दुनिया की पहली कंपनी कौन बन गई? इस कंपनी का क्या नाम है? देखिए, इस कंपनी का नाम है एप्पल। देखिए, एप्पल की बात करें तो यह एक टेक कंपनी है और इसने सभी बड़ी कंपनियों को पीछे छोड़ दिया है और इतिहास रच दिया है। देखिए, इन्होंने यह इतिहास तीन जनवरी को रचा है। कंपनी की मार्केट वैल्यू तीन ट्रिलियन डॉलर पहुंच गई है, जो अब तक की सबसे ज़्यादा अधिक वैल्यू है। देखिए, ये हमें कैसी रिपोर्ट मिलती है? The New York times के मुताबिक अगस्त 2018 में एक ट्रिलियन डॉलर का आंकड़ा छुआ था, लेकिन अब यह कितना हो गया है? तीन ट्रिलियन डॉलर हो गया है। दोस्तों, आइए मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी बता देता हूँ। अगस्त 2018 में बात करें तो एप्पल जो है एक ट्रिलियन डॉलर मूल्य की पहली अमेरिकी कंपनी बनी थी और इस उपलब्धि, इस अचीवमेंट में उसको 42 इयर्स, बयालीस साल लगे हैं। देखिए, अब मैं आपको जानकारी दे दूं, इस उपलब्धि के बाद क्या हो रहा है, इसने भारत और ब्रिटेन को भी पीछे छोड़ दिया है। दरअसल बात करें तो तीन ट्रिलियन की कंपनी बनने के बाद इसकी वैल्यू जो है भारत और ब्रिटेन की नॉमिनल जीडीपी से भी ज़्यादा हो गई है। देखिए, अमेरिका की सबसे बड़ी टैक्स पेयर कंपनी कौन सी कंपनी है? एप्पल है। दोस्तों, यहाँ पर एप्पल की बात आ रही है तो मैं आपको एप्पल के बारे में सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स देने वाला हूँ, आइए जानते हैं। तो देखिए, एप्पल कंपनी की स्थापना कब हुई? 1976 में इस कंपनी की स्थापना हुई थी। किसने की थी? स्टीव जॉब्स, स्टीव वोजनियाक और रोनाल्डो वैन ने की थी। देखिए, अब मैं आपको बता दूं, स्टीव जॉब्स ने कैंसर की वजह से अगस्त 2011 में सीईओ का पद छोड़ दिया था। वर्तमान सीईओ कौन है? टिम कुक हैं। और वर्तमान चेयरमैन कौन है? Arthur D Levinson. देखिए फ्रेंड्स, आज का आखिरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने रहा, कौन सा राज्य, कौन सा स्टेट देश का पहला एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त राज्य बन गया है? इस राज्य का क्या नाम है? देखिए, इस राज्य का नाम है हिमाचल प्रदेश। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश ने इस उपलब्धि को हासिल कर लिया है। इन्होंने गृहिणी सुविधा योजना की बदौलत हिमाचल प्रदेश पहला राज्य बन चुका है जो एलपीजी युक्त है और धुआं मुक्त है। देखिए फ्रेंड्स, उज्ज्वला योजना को क्यों शुरू किया गया था, इनका क्या मकसद है? तो देखिए, लकड़ी से चूल्हा जलाते समय जो धुआं निकलता था उससे बहुत सारी गंभीर बीमारियां होती हैं और महिलाओं को ऐसी बीमारियों से छुटकारा दिलाने के लिए, निजात दिलाने के लिए केंद्र सरकार ने उज्ज्वला योजना शुरू की है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बात आई है उज्ज्वला योजना की। आइए मैं आपको सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स बता देता हूँ। इस योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो 1 मई 2016 को इस योजना की शुरुआत की गई थी। देखिए, इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है?
ग्रामीण क्षेत्रों में खाना पकाने के लिए लकड़ियों का इस्तेमाल किया जाता है, उसके इस्तेमाल को हटाकर एलपीजी के उपयोग को बढ़ावा देना है। देखिए यहाँ पे एलपीजी की बात आ रही है, तो एलपीजी का फुल फॉर्म क्या होता है? Liquefied petroleum gas. LPG में प्रोपेन और ब्यूटेन गैस होती है, याद रखिएगा, ये साइंस का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दोस्तों अब मैं आपको best comments of the day पे लेके चलता हूँ। आप सभी लोगों ने बहुत बढ़िया कमेंट्स लिखे हैं और आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि हम इतनी एफर्ट कर रहे हैं, थोड़ा एफर्ट आप भी करें। हर एक जो व्यूअर है वो प्रत्येक अगर एक लोगों को शेयर करेगा तो हमें बहुत अच्छी फैमिली मिल पाएगी। तो दोस्तों इस परिवार को बढ़ाते रहिए, ऐसे ही Crazy Gktrick को सपोर्ट करते रहिए। तो देखिए गंगवार मीनाक्षी जी ने बहुत अच्छी लाइनें लिखी हैं, thank you. वैभव कसार जी ने लिखा है, आरती कंबोज जी ने लिखा है और अनुप सिंह ने लिखा है। Thank you for your valuable feedback. आप सभी लोगों ने बहुत अच्छा लिखा है दोस्तों, हम सभी के कमेंट्स को पढ़ते हैं। दोस्तों अब मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाला हूं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे करना है। तो देखिए पहला प्रश्न है, एप्पल कंपनी की स्थापना कब की गई थी? क्वेश्चन नंबर टू, वर्तमान में केंद्रीय आयुष मंत्री कौन है? Question number three, world cancer day किस दिन मनाया जाता है? Question number four, Louis Braille का जन्म किस देश में हुआ था? और आखिरी प्रश्न है, मणिपुर के मुख्यमंत्री वर्तमान में कौन है? दोस्तों ये पांचों क्वेश्चन आज के सेशन से ही रिलेटेड है। ये आखिरी में क्वेश्चन मैं क्यों रखता हूं, ताकि आप चेक कर सके कि आपने कितने ध्यान से पाँच जनवरी के करंट अफेयर को पढ़ा है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको सेशन पसंद आ रहा होगा। कमेंट बॉक्स पर अपने आंसर जरूर कमेंट करें ताकि आपका कंसंट्रेशन और मेमोरी पावर दोनों इंक्रीज हो। दोस्तों अब बारी है चार जनवरी के करंट अफेयर्स के रिवीजन करने की। आइए पहला प्रश्न देखते हैं। तो सात सौ करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से पीएम नरेंद्र मोदी ने किस शहर में मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की आधारशिला रखी है? तो कल ही मैंने आपको पढ़ाया था, इसकी आधारशिला इन्होंने मेरठ शहर में रखी है। हाल ही में किस देश ने जनवरी 2022 में इथोपिया, माली और गिनी को शुल्क मुक्त व्यापार कार्यक्रम से अलग कर दिया है? तो देखिए इस देश का नाम है अमेरिका। केंद्र सरकार जल्द ही किस केंद्र शासित प्रदेश में जिला सुशासन सूचकांक विकसित करने जा रही है? तो देखिए इस यूटी का नाम है जम्मू कश्मीर। अगला है फ्रेंड्स, हाल ही में मोहम्मद हाफिज ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। उनका संबंध किस देश से? तो इनका संबंध पाकिस्तान से। हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री अब्दुल्ला हमदोक ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो देखिए ये सूडान के प्रधानमंत्री हैं। देखिए तख्ता पलट के बाद बहुत ज़्यादा दबाव था और इन्होंने इस्तीफा दे दिया है।
अगला प्रश्न है, हाल ही में कौन सा देश 10 मिलियन कोविड 19 संक्रमण वाला छठवां देश बन गया है? तो देखिए, इस देश का नाम है फ्रांस। हाल ही में भारत, अमेरिका और खाड़ी क्षेत्र के 200 से अधिक हिंदू तीर्थयात्रियों ने महाराजा परमहंस जी मंदिर में 100 साल पुराने पुनर्निर्मित मंदिर में दर्शन किए। ये मंदिर किस देश में है? तो देखिए, यह मंदिर पाकिस्तान में है। अगला प्रश्न है, किस विभाग ने हाल ही में 2022 में 5G सर्विसेज को सबसे पहले बड़े शहरों में लॉन्च करने की घोषणा की है? तो देखिए, ये विभाग है दूरसंचार विभाग। चलिए अगले प्रश्न को डिस्कस करते हैं। बारबाडोस में भारत के नए उच्चायुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इनका क्या नाम है? इनका नाम है एस बालचंद्रन। और आखिरी रिवीजन क्वेश्चन है, वासुदेवन पीएन को एक बार फिर से किस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए, इस बैंक का नाम है इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक। दोस्तों, ये था 4 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन। हमने डेली करंट अफेयर में 5 जनवरी के करंट अफेयर को भी कवर किया है। आशा करता हूं कि आपको सेशन पसंद आया होगा। दोस्तों, हमारा मकसद, हमारा ऑब्जेक्टिव है कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा डाटा प्रोवाइड करना। आपका समय बहुत कीमती है। फॉलो कीजिए क्रेजी जीके ट्रिक को डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, पहली बार हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए, ताकि हमारी डेली अपडेट्स सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Keep liking, keep sharing your channel crazy GK trick.